हम यहाँ हसने की बात करते हैं दलितों की बात करते हैं पिछणों की बात करते हैं आदिवासी को बचाने की बात करते हैं और सारे सरकारों की नीतियां चाहे केंदर सरकार हो चाहे राजी सरकार हो कहीं किसी की भी सरकार हो उसका एक मात्र लक्ष यही है कि समाज के अंतिम यक् पहुचना है। मैं जिस राज्जी से आता हूँ अध्यक्ष महोदे संथालपुरणा एरिया से जब संथालपुरणा बिहार से अलग हुआ जारखंड तो 2000 में आदिवासियों का पॉपुलेशन हमारे यहां संथालपुरणा में 36% था और आज आदिवासियों का पॉपुलेशन 26% है दस परसेंट आदिवासी कहां गायब हो गए कहां खो गए इसके बारे में कभी भी यह सदन चिंता की बात नहीं करता है वो बोट बैंक की पॉलिटिक्स करता है और जो हम आखन मुक्ति मोर्चा कॉंग्रेस वो इसके ऊपर जो है कोई भी एक्षन नहीं लिया जा रहा है आज क्या हो रहा है बंगला देश का घुसपैट हमारे यहां लगातार बढ़ रहा है जो आदिवासी महिलाएं उनके साथ बंगला देशी घुसपैट ही है शादी कर रहे हि हमारे यहां जो लोग सभा का चुनाव लड़ती है महिला आदिवासी कोटे से लड़ती है उनके पती मुसल्मान है जिला परशत की जो अध्यक्षा है उनके पती मुसल्मान है मुखिया जो आदिवासी होते हैं और ये टोटल जो है आप समझे हमारे यहां 100 आदिवासी मु प्रतेक पात साल में 15 से 17 परसेंट पॉपलेशन बढ़ता है या वोटर बढ़ता है हमारे यहां 120 परसेंट जये मैं जिस लोक सभा से आया उसकी एक विदान सभा मधूपूर में लगवग लगवग 266 बुथों पर 117 परसेंट मुसलमानों की आवादी बढ़ गई और पूरे आप समझें कि टोटल जो है जारखंड में कमस्कम 25 पिदान सभा ऐसी है जहां 120 परसेंट 110 परसेंट आवादी बढ़ी है ये एक बड़ा चिंता का विसे है दूसरा सर हमारे यहां भी पाकुर जिले में तारा नगर इलामी और डंगा पाड़ा में दंगा हो गया दंगा क्य कि जो पुलिस है और वहां के लोग माल्दा और मुर्सिदाबाद से आकर हमारे लोगों को भगा रहे हैं और हिंदूओं का गाउं का गाउं खाली हो रहा है यह बड़ा ही सिरियस मिस है और मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं यदि मेरी एक बात गलत है तो मैं इस्तीफा देने को गाउं सारे बंगाल से मुर्सिदाबाद और माल्दा से सारे लोगों ने आपर लोगों हम्रों के हूंप किया और ज़ार्खंड की फुलिस खोई काम नहीं कर पा रही है मेरा आपके माध्यम से कि पूरा मालदा, मुर्सीदाबा, दरर्या, किसंगांज, गठियार और हमारी असाबलज और यह जारकंड हाइपोट का अभी 22 जुलाई का ओडर है जो यह का रहा है कि मुसल्मानों की अबादी दिन प्रति दिन बढ़ रही है और वहां भारत सरकार को आस्तर चेफ करना चाह लागू करिये और इसके पहले यदि कुछ नहीं होता है तो सबसे पहले हाउस की एक कमीटी बेजिए और पूरे सभी उसमें त्रिल्मू कॉंग्रेस के मैसिमा में पूर रखिये कि वो कमीटी जाए और दूसरा जो यह जो यह लाग कमिशन की रिपोर्ट है 235 में 2010 की उसको लागू करिये कि धर्मांकरण और साधी के लिए परविशन जरूरी है आपने मुझे मुझे मौका दिया इनी सब्दों के साथ जैन जैवारत